चेहरे को देखकर ये चेक कीजिए, शांति है या चिंता है, अहंकार है या ह्यूमिलिटी है, ईगो है या प्योरिटी है।
कुछ चीज़ें होती हैं जो इतना जो है डिफ़िकल्ट हो जाता है। अब ये एक को एडजस्ट करने में, क्योंकि इसका पीछे का ज़्यादा निकला हुआ है तो एडजस्ट करने में ही प्रॉब्लम होती हो रही है। कहाँ करूँ, ऐसे ही कर दिया। यस, उसके बाद फिर दिखाती हूँ आपको, अल्डी भी शेयर करा देती हूँ। चलिए आपको अल्डी ले चलती हूँ अपने साथ में।
डेकोरेशन का कोई पर्पज़ नहीं समझ में आता, इसलिए मैंने प्लास्टिक का नहीं मंगाया। और कोई भी पत्ता भी आप ऐसे ग्रीन हरा पत्ता ले लीजिए, अगर आपका पल्लो नहीं है उसका भी आप कलश बना सकते हैं।
हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, राम राम आप सभी को। Welcome back to the Indians family new के ब्लॉग। आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे सुरक्षित होंगे। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को और जय माता दी। तो सुबह की पूजा हो चुकी है। मैं जो है अपना सुबह का सारा निपटाने के बाद काम और पूजा करके और अब आई हूँ ऊपर रूम में, सारा बेड सही कर रही हूँ और अपना वाला अपने बेडरूम का पूरा बेड सही किया, बच्चों का सही किया। और ये डबल बेड ऐसे बना रखा है, सिंगल सिंगल का बेड मिला के। और ये डबल बेड का एक पूरा बड़ा सा जो है किंग साइज़ का चादर बिछा देती हूँ तो दोनों पे कवर हो जाता है। अलग अलग चादर नहीं बिछाती, सिर्फ एक चादर यूज़ करती हूँ। नीचे जो है इसका, इस पर फिटेड सीट होते हैं तो उसको तो चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। और चादर जो है मतलब हफ्ते में एक बार चेंज हो जाता है, खासकर बच्चों का। हमारा चादर तो कोई ज़रूरी नहीं है, दो हफ्ते में भी चेंज कर देती हूँ, रोज़ रोज़ चेंज मैं नहीं करती। तो ये शिवांश के रूम का है, तो एक दिन पहले ही चेंज किया था, तो चादर वगैरह नहीं चेंज करनी है, बट पिलो वगैरह मैंने बना दिया है, फिर से थोड़ा सा टाइडी अप कर दिया है। और जब इतना सा ही काम मतलब कर दो ना तो बिस्तर बहुत जो है संवरा संवरा सा, पूरा रूम ही संवरा सा लग जाता है, चाहे और कुछ हो या ना हो। बिस्तर अगर जो है सही से कर दिया तो फिर सब कुछ सही हो जाता है। तो ये जॉब डन हो गया है। और ये देखिए यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल चार्जिंग में भी लगा रखा है गूगल पे। और मैं यहाँ पे आज जो है हूवर नहीं करूँगी क्योंकि हूवर अलग हस्बैंड कर रहे हैं। तो ये मैं दीवार दिखा रही थी, रामकृष्ण ने कैसा इसमें पेंटिंग बना रखा है सारे जो है बच्चों के कलर ले लेके। तो अब प्रियंका के रूम में चल रही हूँ। प्रियंका का रूम प्रियंका ने खुद ही अपना जो है बिस्तर बना दिया है और हस्बैंड ने जो है यहाँ पे मैं ये सारा काम करी हूँ, बेड वगैरह चेंज किया, हस्बैंड केवल हूवर कर रहे हैं सब जगह पे। तो इन्होंने प्रियंका के रूम पे, बाथरूम में, यहाँ पे और पूरा ये जो कॉरिडोर है इस पे और शिवांश के रूम में और अपने रूम में सब जगह कर दिया है। आज हमने अपना बेडशीट चेंज किया था तो ये बेडशीट यहाँ का धुलने में डाल दिया है और यहाँ पर दूसरा बेडशीट ला के बिछाना है, तो वही मैं आपको दिखा रही थी। और इन्होंने रूम क्लीन कर दिया है, मतलब मैं मैट्रेस पे होवर कर दिया है। तो उसके बाद फिर अब नीचे आ जाते हैं क्योंकि वीक डेज़ है, पतिदेव को ड्यूटी भी जाना है तो लंच भी बनाना है टाइम से, बच्चे भी घर पे ही रहते हैं तो जल्दी ही बनाती हूँ। मेरा तो फास्टिंग है, मेरा तो फास्टिंग चल रहा है तो मैं अपना चाय बना लूँगी और उनके लिए लंच बनाऊँगी, बच्चों के लिए भी लंच बनाऊँगी। यहाँ तो आलू गोभी की आज सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। उधर में दाल बन गई है, दाल चढ़ा दिया था मैंने, बस दाल को जो है बॉयल करके और छौंका लगाना है। जीरे और हींग से ही छौंका आजकल लगाती हूँ, लहसुन प्याज किसी भी सब्ज़ी वगैरह में नहीं जाता है। तो ये गोभी लाई थी वीकेंड वाली शॉपिंग में ही, तो ये गोभी की आज सब्ज़ी बनाऊंगी और दाल रोटी चावल ही बनेगा। और आपको दुआ सलाम राम राम भी कर रही हूँ। मैंने मेरा चाय चढ़ा दिया है और इसमें थोड़ा आज मैंने हल्का सा ऑयल ज़्यादा मिलाया है और हींग है, मेथी है, जीरा से तड़का दिया है। और ये जो क्यूब मैंने डाला है ये जो है जिंजर का क्यूब है, इसमें गार्लिक वगैरह नहीं जाएगा, सब्जी बिना लहसुन प्याज की है। इसीलिए मैं जो जिंजर बनाती हूँ क्यूब वाला वो मैं अलग अलग बनाती हूँ, गार्लिक और जिंजर एक में नहीं पीसती हूँ, अलग अलग ही रखती हूँ। तो वही क्यूब डाल दिया है। और ये बस सब्जी को क्योंकि हल्का सा फ्राई करके बनाना था इसको, इस वजह से पानी वगैरह नहीं डालूँगी, ऐसे सूखा ही बनाऊँगी। तो जो बेसिक सा मसाला होता है वो घोल के रखा था, बस वो मैंने डाल दिया है। यहाँ पे रोटी बना ले रही हूँ। तो कुछ भी ऐसा जो है बहुत इजी सा सब्जी ये बन जाता है। और डिटेल में रेसिपीज़ की क्या शेयर करती, कई बार मैंने शेयर करी है। और यहाँ मैंने हस्बैंड का टिफ़िन निकाल दे रही हूँ, तो रोटियाँ बना दिया है और सब्जी है, साथ में सैलेड रख दिया है घी लगा के। और क्योंकि अभी जो है बिल्कुल गर्म है रोटी, तो थोड़ा ये ठंडा हो जाएगा, फिर मैं इसमें लीड लगाऊंगी। खाना मेरा कंप्लीट है, बन गया है। राइस उधर मैंने राइस कुकर में चढ़ा दिया है। तो मैं बना ही रही थी रोटी क्योंकि हस्बैंड को लेट हो रहा था तो उन्होंने अपना खाना निकाल लिया और जाकर खाने लग गए। और ये क्लिप उस दिन की है जो मैंने आपसे बताया था ना कि आज मुझे किचन में थोड़ा सा क्लीनिंग का काम है तो मैंने जो जो किया है वो आज मैं इस वीडियो में शेयर कर दे रही हूँ। तो ये सारा जो हमारे ड्रॉर्स हैं ये सारे क्लीन करने हैं। ये देख लीजिए कितना अस्त व्यस्त है सारा बर्तन। और ये जो मैंने साइड वाला जो ड्रॉर था ये मैंने खाली किया है। जो हमारे ये देखिए ये साइड का ड्रॉर होता है ना, ये जाली जो इसकी होती है वो निकल जाती है। इस जाली को निकाल कर साफ़ करूँगी और उसके बाद अंदर से पूरा कबट साफ़ करूँगी, फिर जाके इसको फिर से यहाँ से क्लिप होती है। ये क्लिप जो है दबा के ये निकाल लिया जाता है। तो ये जो बास्केट है इसमें दोनों बड़ी आसानी से निकल जाता है और आसानी से क्लीन भी हो जाता है। और दे देखिए खाली कर दिया है मैंने यहाँ पे और पूरा जो है इसको लिक्विड डाल के छोड़ दूँगी और तब तक यहाँ जब तक उसको मैंने थोड़ा लिक्विड डाल के छोड़ दिया है और तब तक यहाँ अंदर से हूवर वगैरह करके जो भी एक्स्ट्रा कुछ गिरे होंगे वो चीज़ें निकाल दूँगी। तो इजी है क्लीन करना।
लेकिन चेहरे को देखकर ये चेक कीजिए, शांति है या चिंता है, अहंकार है या ह्यूमिलिटी है, ईगो है या प्योरिटी है, क्या दिखाई दे रहा है मेरे चेहरे पे आज। और अगर आप सुबह सुबह उठकर अपना चेहरा शीशे में देख लें तो आपको दिखाई देगा कि आपकी रात को आपकी मन की स्थिति कैसी थी कल। जो सारी रात यहाँ चलेगा ना, वो सुबह चेहरे पे दिखाई दे देगा। So face is the index of the mind. उस फेस को अलग अलग चीजें लगा लगा के ढको मत, ये सारे मेकअप उतारो और अपने चेहरे को देखो और फिर उसको अंदर से चेंज करो। यहाँ चेंज करना है, ब्यूटी यहाँ है, परफेक्शन यहाँ है। तो हमारी हर सोच हमारी स्टेट ऑफ माइंड क्रिएट कर रही है, हमारी हर सोच हमारा चेहरा बना रही है, हमारी हर सोच हमारे शरीर की सेहत बना रही है, हमारी हर सोच हमारा रिश्ता बना रही है, हमारी हर सोच मेरे घर का वातावरण बना रही है, मेरी हर सोच लोगों पर प्रभाव डाल रही है, प्लांट्स पर प्रभाव डाल रही है, मेरी हर सोच सृष्टि बना रही है। और हम ऐसे ही इतना कुछ सोचते जाते हैं। So who is the creator of my thoughts? Who is the creator of my thoughts? बोलो आई। जब मैं बोलना चाहिए तो बोलना चाहिए मैं, बाकी वो जगह मैं बोलते हैं हम। Who is the creator of my thought? मैं। क्या हम एक डिफिकल्ट सिचुएशन में अच्छी थॉट क्रिएट कर सकते हैं?
क्या हम एक डिफिकल्ट सिचुएशन में अच्छी थॉट क्रिएट कर सकते हैं? क्या हम किसी के गलत व्यवहार के लिए सामने से अच्छी थॉट क्रिएट कर सकते हैं? जब कुछ भी ठीक नहीं हो रहा, क्या हम अच्छी थॉट क्रिएट कर सकते हैं? क्या कोई ऐसी सिचुएशन है जहां हम अच्छी थॉट नहीं क्रिएट कर सकते? आपको पता है राजयोग हमें क्या सिखाता है, और जो हम में से बहुतों ने इसका एक्सपीरियंस किया है, जो लाइफ की सबसे मुश्किल सिचुएशन होती है, और वो मुश्किल सिचुएशन होती है।
तो इधर जो जाली था वो मैंने दोनों क्लीन कर दिया है। इसी तरीके से हमारे इस किचन में तीन साइड में मैंने लगवाया है ड्रॉर। एक तो मेरे राइट हैंड में ही है जिसमें मैं, मैं ये मसाले वगैरह और जो छोटी मोटी चीज़ें हैं वो जाती हैं, और दूसरा उधर जो है लॉन्ड्री के साइड में है, और तीसरा केचप वगैरह सॉस वगैरह रखे जाते हैं। तो यहाँ मैंने ये केमिकल डाल के छोड़ दिया था, जब तक मैं वहाँ साफ़ कर रही थी तब तक ये फूल गया, तो इसको अच्छे से मैंने क्लीन कर दिया। और ये टेबल मैट था, मैंने फेंका नहीं, मैं फेंकती नहीं हूँ उसको, रखे रहती हूँ क्योंकि पेपर्स वगैरह अखबार वगैरह तो मिलता नहीं यहाँ पे, आता ही नहीं, अब बंद हो गया है। क्लियर जो है प्लानेट सेव करने की वजह से बंद कर दिया इन्होंने पेपर, तो उसी को काट काट के मैंने लगा दिया है सब सारी जो है बास्केट में। और ये देखिए जो बीच में सारा स्पाइसेस के ड्रॉर थे हमारे, वो मैंने स्पाइसेस यहाँ रख दिए। ये एक्स्ट्रा स्पाइसेस होते हैं जो कि मसालादानी में, तो मसालादानी में जो डेली यूज़ होता है वो रखे जाते हैं, और ये जो एक्स्ट्रा होते हैं वो रखे जाते हैं। और इतना ही मैंने इधर क्लीन किया है। ये दूसरा वाला हमारा ड्रॉर है, इसको भी क्लीन किया है उसी टाइम पे। और ये मेरे इतने ही मेरे पास आपको जो नॉन स्टिक बर्तन होंगे वो मिलेंगे। और यहाँ पर ये सारा ये वाला सेक्शन है जो प्लेट्स वगैरह है वो मैंने इस वाले में कर दिया। इसमें पहले मसाला वगैरह होता था, वो वो तो चला गया मेरे राइट हैंड ड्रॉर में, और ये प्लेट्स और बाउल्स वगैरह इसमें आ गया है। ये जो सबसे नीचे वाला ड्रॉर है इसमें मैंने सब स्टील के बर्तन रखे हैं। जो जितने भी स्टील के बर्तन थे वो इवन कटोरी कटोरा बच्चों का प्लेट्स सारे मैंने यहाँ रखे हैं कि एक ही चीज़ एक ड्रॉर खोलो तो सारा स्टील का मिल जाए। ये क्रॉकरी यूनिट है जो कि इसको ऑर्गेनाइज करना है। देख लीजिए कितना सब मेसी हो, है, हो गया है, इसका उसमें उसका इसमें मिल गया है। कितना भी क्लीन करो ये मेसी हो जाता है। और ये वाला भी मैंने साफ़ किया है। तो इतना सारा काम किया था और वीडियो लॉन्ग हो रही थी इसलिए मैंने लास्ट वीडियो में ऐड नहीं किया था। तो उस दिन का तो ये सारा काम था।
और उसके बाद अब आ जाते हैं करंट डे में। हस्बैंड के जाने के बाद ये उन्होंने कोई टिकटॉक शॉप है, मुझे नहीं मालूम, ये किचन मैट मंगाया था और मुझे नहीं मालूम था कि वो किचन मैट मंगाए हैं क्योंकि वो स्लिपरी हो रहा था और पुराना भी बहुत हो गया था। तो ये नॉन स्लिपरी वाला उन्होंने मंगाया है और अच्छा तो ये बहुत है, लेकिन अभी मैं इसका जो है माइनस पॉइंट दिखाती हूँ कि क्या है। तो स्लिपरी, नॉन स्लिपरी है, ये स्लिप नहीं करता है। और जो इसका माइनस पॉइंट है ये ये है जो यहाँ पर लिखा हुआ है। हस्बैंड ने इतना ध्यान नहीं दिया और ये तो देखते ही मेरा मतलब सारी मेरे जो मेरा जो एक्साइटमेंट था वो सब बस लो में चला गया। लेकिन अब यहाँ पर एक बार आ जाने के बाद चीज़ें जो है वापस करना, खासकर ऑनलाइन जो शॉप होते हैं इसमें वापस करना, अमेज़न अमेज़ोन वगैरह तो इजी है, लेकिन जो इस तरह के नए शॉप होते हैं वहाँ पर बड़ा झंझट होता है। अब मैं करूँ तो क्या करूँ, ये लिखा हुआ मैं कभी यूज़ नहीं करती हूँ फ्लोर पे। मतलब यहाँ पर इस कंट्री में तो आपको यहाँ पे झंडे झंडों की चड्डी मिल जाएगी, झंडों का आपको प्लेस मैट मिल जाएगा, झंड जो यहाँ के फ्लैग्स होते हैं, पावदान बाहर मतलब इस तरह के मैट मिल जाएंगे, बाहर लोग लगाते हैं यहाँ का जो ब्रिटिश झंडा होता है। बट हम तो हम है ना, हम तो इंडियंस हैं भाई, हमारे अपने कल्चर से ही हमारी पहचान है, हमारी सभ्यता ही हमारी पहचान है। तो ये चीज़ें थोड़ा सा मुझे नागवारा लगा, लेकिन अब करूँ तो मैं क्या करूँ, आप ही लोग बताओ, क्योंकि मैंने तो मंगाया नहीं, ये मैं मंगाती हूँ तो देख सुन के मंगाती हूँ। हस्बैंड को शायद इतना दिमाग में नहीं आया कि इस पे लिखा हुआ है कुछ, फ्लावर वगैरह बना होता तो कोई बात नहीं था। मैंने फ़िलहाल ऐसे मन मार के बिछा दिया है, वो आएंगे तब मैं इसके बारे में डिस्कस करूँगी कि इसको वापस कैसे कर सकते हैं। अगर हो सकेगा तो करूँगी, नहीं तो अभी क्या ऑप्शन है मुझे नहीं मालूम।
हेलो, तो अब अल्डी जा रहे हैं वीकली शॉपिंग के लिए। धूप बहुत अच्छी आज खिली हुई है, लेकिन बाहर निकलने पे ठंड है, हवा भी है साथ में, लेकिन ठंड भी है। धूप है, अंदर से बैठकर सेकना हो तो धूप अच्छी है। जैसे कंजर्वेटरी टाइप का है, उसमें अगर सेकना हो आराम से लेट के, इस मामले में कंजर्वेटरी is good है, बट वही है कि विंटर में फिर वो ठंडा करता है और ज़्यादा समर हो जाए तो गर्म बहुत करता है। तो बनवाना चाहते थे पीछे की गार्डन के साइड में, लेकिन फिर उसके बाद कैंसिल कर दिया, नहीं बनवाया। तो चलो जल्दी से मैं अल्डी होके आती हूँ, उसके बाद फिर दिखाती हूँ आपको, अल्डी भी शेयर करा देती हूँ। चलिए आपको अल्डी ले चलती हूँ अपने साथ में। ओके चलिए।
तो अल्डी में पहुंच गई हूँ और मैंने अंदर अल्डी शॉप में कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया क्योंकि जब भीड़ बहुत थी और आपको पता है कि पब्लिक प्लेस पे इस तरीके से मतलब मैं रिकॉर्ड करने में भी थोड़ा हिचकिचाती हूँ। जब खुला दिन होता है ना तो पता नहीं कहाँ से बरसात के मेंढक की तरह सारे लोग निकल पड़ते हैं। ऐसे तो दिन कभी यहाँ मिलता नहीं, जब सूर्यदेव निकलते हैं तो सभी निकल आते हैं।
हेलो जी, तो नीचे का सब काम हो गया है और अब जो है थोड़ा आराम करेंगे क्योंकि मुझे जॉब पे भी जाना है। तो बच्चों का, बच्चे नीचे अपना बैठे हुए हैं, टीवी वगैरह देख रहे हैं। रोटी बना के रख दिया है, सब्जी आलू गोभी की बनाई ही थी, आपको दिखाया था। तो अपना निकाल के प्रियंका खा लेगी और रामकृष्ण को अभी शाम वाला दूध देकर बच्चों को सब आए हैं। तो यस, अब चले हैं हम सोने। मेरे पास दो घंटे हैं, तीन घंटे समझ लीजिए, तो थ्री आवर हैं, तो सो जाऊंगी थोड़ी देर, उसके बाद फिर मेरे जाने का टाइम हो जाएगा। तो यस, ऐसे गया सुबह से अब तक का दिन पूरा। और मैंने क्या खाया ये भी बता देती हूँ। मैंने सुबह तो उठने के बाद चाय और मूंगफली लिया था,
पूजा करने के बाद में अपना। और शाम को अभी दही में वो गुड़ दही मिला के, कि मुझे जो है गुड़ दही अच्छा लगता है। शुगर मतलब वाला दही, मीठा दही मुझे अच्छा लगता है, मुझे वो सॉल्टी वाला नहीं अच्छा लगता। तो गुड़ दही लिया, उसमें थोड़ा सा फ्रूट्स काट के डाल दिया था, वही खाया है मैंने। क्रोजेक्ट लाई थी, सोचा कि बना लूँ उसी का कुछ भुन उन के घी में थोड़ा सा, लेकिन मन नहीं किया। और चाय पीना भी नहीं उचित है, अगर चाय पी लूँगी तो नींद नहीं आएगी, तो चाय नहीं पिया। चाय मैंने वही उठने के बाद सुबह ही पिया था। तो ऐसे रहा पूरा दिन आज का, क्योंकि उधर शिवांश को लेकर गए, उसका अपॉइंटमेंट था अस्थमा रिव्यू का, तो वो वो कराया। उसके बाद फिर जल्दी जल्दी खाना बनाया, हस्बैंड गए जॉब पे, इनको सबको खिलाने पिलाने के बाद जैसे जैसे था आपके साथ आगे शेयर ही किया। अच्छा, एक बात मैं कहना चाहती थी, मेरे पास एक कमेंट है, आया है, एक सवाल आया है मेरे पास कि दी आपने मंदिर में दो नारियल क्यों रखा है, तो और जो कलश का नारियल होता है आप क्या करते हो? तो वैसे तो कलश का जो नारियल होता है, अब जैसे अपने यहाँ सरयू मैया है तो वहाँ विसर्जन हो जाता था, तो कलश के ऊपर वहाँ तो नारियल रखती नहीं थी मैं, क्योंकि उसमें कलश में जल और ऊपर से उस मतलब अखंड ज्योति रखी जाती थी। वहाँ तो आम का पल्ला वगैरह लगा के ऐसे कलश स्थापना होता था। लेकिन अब क्योंकि यहाँ पर आम का पल्लव है नहीं, आने को तो प्लास्टिक का भी आने लग गया है, अब आप लेकर उसको जो है डेकोरेशन में के तौर पे, तो मुझे वहाँ डेकोरेशन का कोई पर्पज़ नहीं समझ में आता, इसलिए मैंने प्लास्टिक का नहीं मंगाया। और कोई भी पत्ता भी आप ऐसे ग्रीन हरा पत्ता ले लीजिए, अगर आम का पल्लव नहीं है उसका भी आप कलश बना सकते हैं। और उसके बाद जो भी जल वगैरह होता है वो आप डाल दीजिए, क्या बोलते हैं उस पर, प्लांट्स में डाल दीजिए, अपना फुल गार्डनिंग गार्डन में डाल दीजिए। तो मैं तो ऐसे ही करती हूँ, यहाँ पे जो कलश का जल होता है वो गार्डन में चला जाता है। नारियल इस बार मैंने कलश के ऊपर इसलिए रखा है क्योंकि वहाँ अखंड ज्योत मैंने नहीं रखा, क्योंकि मंदिर का दिया मैंने नीचे उतार के रखा था, तो ये बच्चे इधर उधर दौड़ते हैं, कहीं जो है उसको गिरा न दें, तो माता रानी के पास से मैंने सिर्फ कलश और नारियल ही रखा। तो वो नारियल करते क्या हैं, वो आठ दिन ऐसे कलश का नारियल ऐसे ही जैसे रोज़ पूजा होती है उनकी, और जब Navratri ख़त्म हो जाता है तो उसको ऐसे प्रसाद हम लोग सब ले लेते हैं। तो ये तो हो गया कलश के नारियल की बात। अब जो दूसरा नारियल है वो मैंने चढ़ाया था। आ, वो परि पहले दिन परिवा, हमारे यहाँ परिवा बोलते हैं, तो परिवा के दिन चढ़ाया था मैंने। तो उसको हम उसी दिन उसको फोड़ के खा लिया जाता है, प्रसाद सब में बढ़ जाता है घर में ही। और बस वो वो तो सिर्फ एक एक ही दिन केवल चढ़ा चढ़ाया जाता है, मैया को चढ़ाते हैं और उसके बाद प्रसाद ले लेते हैं। तो ये हो गया दोनों नारियल का वृतांत <laughs> जो उसके होते हैं। और एक नारियल फिर मैं बाद में चढ़ाती हूँ, अष्टमी या नवमी में जब भी कन्या पूजन होता है तो उस दिन भी नारियल मैं चढ़ाती हूँ। और नारियल वो भी चढ़ा के मतलब कन्या को दे दिया जाता है। तो जब से कन्या हमारे यहाँ जो भी है खाने को, उसी समय नारियल दे दिया जाता है और वो कन्या का अपना मन हो खाए बांटे, वो उसकी इच्छा के ऊपर है। तो यस, वो लास्ट वाला नारियल का ऐसे यूज़ होता है और ये दो ये जो दो, दो, दो नारियल है उसका ऐसे यूज़ हो जाता है। कभी कभी जैसे ज़्यादा हो जाता है नारियल तो Navratri में कई बार चढ़ा दिया, मिलने के ऊपर है, लास्ट उसमें तो मिला ही नहीं था, डिपेंड करता है। अब जैसे आज की शॉपिंग में भी मैं एक नारियल ले आई हूँ तो अष्टमी के दिन चढ़ा दूँगी। जैसे जब ज़्यादा हो गया तो मैं उसको क्या करती हूँ कि उसे निकाल के उसके स्किन के अंदर से उसको फोड़ फाड़ के अच्छे से उसको जिप लॉक बैग में फ्रिज में डाल देती हूँ। कभी कभी उसको चटनी वगैरह में डाल के हम लोग उसको बना लेते हैं, ऐसे भी यूज़ कर लेते हैं उस नारियल को। तो ऐसे करती हूँ, मैंने आपके साथ शेयर भी किया था ये बात, लेकिन वही है कि ब्लॉग नहीं जैसे कोई देखे हों तो अब वो पूछते हैं फिर से, तो वही सवाल आ जाता है, फिर से दोबारा बताना पड़ता है। चलिए कोई बात नहीं। तो यस, यही था आज का ब्लॉग और अब मैं चल रही हूँ सोने और मिलती हूँ फिर आपसे एक नए ब्लॉग में। आशा करती हूँ ये ब्लॉग आपको पसंद आएगा और अगर कुछ पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर वीडियो मिल सके। अपना बहुत ख्याल रखिए। जय माता दी, जय श्री राम और आप सभी को ढेर सारा प्यार। दुआओं में याद रखिएगा। Krishna भी अभी ठीक है, थोड़ा उसको खुजली होती है, इस मतलब अपने उसको प्लास्टर बांधे बंधे प्लास्टर के अंदर से खुजली होती है, बेचारे को नहला भी नहीं सकते हैं ठीक से। तो धूप भी इतनी नहीं होती है कि उसको जो है लेटा के बाहर धूप में उसका बाल वाल थोड़ा साफ़ कर दें। तो सोच रही हूँ कि ये आज जैसे मौसम था, अगर कल भी मौसम ऐसे हो गया तो उसको थोड़ा सा यहीं मतलब अंदर ही टब में उसको
ऐसे पापा उसके पकड़ लेंगे, उसको लिटा के गोद में उसका बाल धुल दूँगी, क्योंकि उसके बालों में भी बड़ा ईची हो रहा है। तो बेचारा ईची से परेशान है, खुजली उसको हो रही है।
तो चलिए फिर इसी के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा। इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पर एंड। आशा करती हूँ आपको आज का ब्लॉग पसंद आएगा, और अगर कुछ पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर देना। और मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हों, मेरा चैनल पहली बार देख रहे हों, अगर आपको जो है इस तरीके का फैमिली वीडियो देखना पसंद है तो ये आप उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं है। और मैं आपसे मिलती हूँ फिर एक नए ब्लॉग में। अपना बहुत ख्याल रखिए, जहाँ रहिए सुरक्षित रहिए। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को। जय श्री राम, जय माता दी, बाय बाय, नमस्कार। अच्छा हाँ, देखो चलते चलते मुझे याद आ गया, ऐसे भूल जाती हूँ चीज़ें। और ईद भी पड़ी थी आप अभी एक दिन पहले, तो ईद सबको मुबारक हो। और मुझे तो ज़्यादा कुछ मालूम नहीं, बट आप सभी को ईद मुबारक हो हमारी तरफ से, हमारी फैमिली की तरफ से। तो यस, आपके ईद बहुत अच्छे से बीते होंगे, ईद का चांद आपको अच्छे से दिखा होगा। आई होप, आशा करती हूँ सब कंट्री में जहाँ भी जो लोग मतलब ईद मनाए होंगे और जो उस धर्म से रिलेट करते होंगे, उनका वो चांद अपना दिख गया होगा ईद के दिन। तो बस यही आशा करती हूँ, आपसे लेती हूँ विदा। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को। Bye bye.